सहारनपूर जिले की अस्थापना 1340 के आसपास में हुई थी और सहारनपूर जिले को प्राचीन समय में गुर्चर गड़ के नाम से जाना जाता था उसके बाद मुगलो के सासन के दोरान इस जिले का नाम गुजरगड से बदल कर सहारनपूर कर दिया गया था जो वर्तमान समय में यह जिला सहारनपूर के नाम से जाना जाता है और जिले का प्रसासनिक मुख्याले सहारनपूर सहर में इस्थित है दोस्तों जिले की स्थिती की बात करें तो सहारनपुर जिला उत्तरप्रदेश राज्जी के उत्री हिस्से में बसा हुआ है सहारनपुर जिला अपने कई पडोसी जिलों से अपनी सीमाये टच करता है जिसमें सामिल मुझभफन नगरजिला इसके अलावा उत्तरा खंड वा हरियाडा राज्जी की सीमाओं से सटा हुआ है 3860 वर किलो मीटर के छेत्रफल में फैले सहारनपूर जिले की जनसंख्या लगबग 40,16,000 है जिसमें सामिल पूर्सों की जनसंख्या 21,24,000 तथा महिलाओं की जनसंख्या 18,91,000 है वहीं सहारनपूर जिले का लिंगा अनुपात 890 है यानि कि यहाँ पर 1000 पूर्सों पर 890 महिलाएं है दोस्तो जात्य धर्म के अनुपात्य जिले में 56,74% हिंदू, 41,95% मुसल्मान और 0,97% अन्य धर्मों के लोग रहते हैं सिच्छा के मामले में सहारनपूर जिले की कुल साच्छर्तादर 71% है जिसमें सामिल पूर्सों के कुल साच्छर्तादर 78% तथा महिलाओं के कुल साच्छर्तादर 62% है जीवी जैन कालेज, महराज सिंग डिग्री कॉलेज जैसे अनिकई सिच्छन संस्थान सहारनपूर जिले में मौजूद है प्रसाच्छनिक द्रष्टिकोट से सहारनपूर जिले में कुल 5 तहसीले मौजूद हैं जो इस प्रकार हैं सहारनपूर, बेहट, नकुंड, देवबंद और रामपूर मनिहारन हैं जिले में 11 बलाग और 22 पुलिस स्टेशन मौजूद हैं दोस्तो आवागमन के द्रष्टिकोट से सहारनपूर सहर, रेल मार्ग, सडक मार्ग और हवाई मार्ग, जैसे मार्गों से अच्छी त्रह से जुड़ा हुआ है सहारनपूर जिले का मोखी रेलवे इस्टेशन वा सहारनपूर जक्सन रेलवे इस्टेशन है। सहारनपूर जक्सन रेलवे इस्टेशन वा सहारनपूर जक्सन रेलवे इस्टेशन है। तो आईए दोस्तों इन खूबसूरत परेटन अस्टलों से रूबरू करवाते हैं। हतनी कुंद बैराज ये खूबसूरत बैराज यमना नगी के किनारे पर बना एक प्रकार का बांध है। जहां पर चारो तरब सौंदार रिवातावरण देखने को मिलता है। जो कि हरियाली से भरा हुआ है। यह बांध हरियाणा और उत्तर प्रदेश की सीमा पर इस्थित है। जो कि सहारनपूर जिले का प्रमुख पिकनिक स्पोट है। दारुल उलूम सहारनपूर का एक सुन्दर अस्थल है। यहां पर आपको बहुत ही सुन्दर मस्जित देखने को मिलती है। यह मस्जित सफेद मारबल से बनी हुई है, जो देखने में बहुत ही आकरसक लगती है। यह मस्जिद सहारनपूर में देवबंध नामक अस्थान पर इस्थित है संकुभरी देवी मंदिर यह मंदिर सहारनपूर चिले का काफी प्राचीन वा प्रसिध मंदिर है संकुभरी देवी मंदिर हिमालय पहाड के निचले तराई छेतर में इस्थित है और यहां पर चारो तरब पहाडियों का सुन्दर द्रसित देखने को मिलता है इस मंदिर में दूर दूर से लोग माता संग भरी देवी जी के दर्सन करने के लिए आते रहते हैं मा बाला सुन्दरी देवी मंदिर यह मंदिर सहारनपूर को मुझपः नगर से जोडने वाली रोड पर इस्थित है हर साल यहां पर चैत्र मास की चतुर दसी पर एक भावी मेला लगता है मेले में भक्त मा के दर्सन करने के लिए आते रहते हैं दोस्तो यदि आप सहारनपूर जिले को आ रहे हैं तो इन खूबसूरत परेटन अस्तलों पर एक बार घूमने के लिए जरूर चाहिएगा दोस्तो ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट में अपनी राय जरूर लिखें मिलते हैं दोस्तो अगली वीडियो में जैहिंदोस्तो